भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में आज विभिन्न मोर्चों के प्रदेश अध्यक्षों के साथ प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने यूपी प्रभारी राधा मोहन सिंह ने एक बैठक करी और आगे संगठन को किस तरीके से मजबूत करना इस पर भी चर्चा हुई। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री नरेंद्र कश्यप। एक बड़ी बैठक आयोजित हुई, किस तरीके के निर्देश मिले सर मोर्चों को लेकर?
आज UTTAR PRADESH के भारतीय जनता पार्टी के प्रभारी आदरणीय राधा मोहन जी, हमारे प्रदेश के बहुत ही यशस्वी अध्यक्ष चौधरी भूपेंद्र सिंह जी, हमारे महामंत्री संगठन श्रीमान धर्मपाल जी ने सामूहिक रूप से सभी मोर्चों के अध्यक्षों को बुलाकर उनके अभियान और कार्यों के बारे में सूचना भी ली और आगामी चुनाव को ध्यान में रखते हुए अनेकों निर्देश भी जारी किए हैं। हमारी भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व तो चाहता है कि जिस प्रकार से हमने 2014 से चुनाव की यात्रा शुरू करते हुए 2022 तक हर चुनाव में UTTAR PRADESH की जनता का आशीर्वाद प्राप्त किया है, उसी प्रकार से हम नगरीय निकाय के चुनाव में भी पहले से अधिक सफलता हासिल करते हुए प्रदेश की जनता का मैंडेट प्राप्त करें। तो उस क्रम में आज हम सबको निर्देश मिले हैं, अलग-अलग अभियान मिले हैं, अलग-अलग काम मिले हैं। आने वाले समय में खासतौर से 6 अप्रैल से 14 अप्रैल के बीच सभी मोर्चे भारतीय जनता पार्टी अलग-अलग अभियानों पे जाने वाली है और जो काम मोर्चों को दिए गए हैं उन कामों के माध्यम से जनता के साथ संपर्क और संवाद करके चुनाव के बारे में लोगों से समर्थन मांगने वाली तो महत्वपूर्ण बैठक थी, बहुत सारगर्भित हुई और बहुत सारे उसमें पार्टी को मजबूत करने के फैसले भी लिए गए।
मंत्री जी, माना जाए ये जो आपने बताया कि 6 अप्रैल यानी स्थापना दिवस से जो पूरा एक अभियान चलाया जाएगा, गांव-गांव घर-घर चलो का अभियान है। Rahul Gandhi ने जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर टिप्पणी की है, तो लगता है इसको लेकर आप लोग लोगों के बीच में पहुंच रहे हैं, वो चाहे दलितों पिछड़ों को आरक्षण देने की बात हो, भारतीय जनता पार्टी ने जो कहा था वो किया है। लगभग सैंतीस केंद्रीय मंत्रियों को इन्होंने वहां पर भेजा, संवैधानिक दर्जा दिलाना हो चाहे अगर वो बात करी जाए पिछड़ा आयोग को, तो ऐसे मुद्दे रहेंगे।
यकीनन रहेंगे। मोदी जी और योगी जी की सरकार में पिछड़ों के संवैधानिक अधिकारों की प्राप्ति हुई है, राजनीतिक हिस्सेदारी बड़े पैमाने पर मिली है। श्री राहुल गांधी जी और कांग्रेस पार्टी लगातार पिछड़ों के विश्वास को खोती रही है, जिसका परिणाम कि आज कांग्रेस पार्टी पार्लियामेंट में लीडर ऑफ अपोजिशन के लायक भी नहीं बची है, जिससे फ्रस्ट्रेट होके कई बार श्री राहुल गांधी जी कभी किसी जाति के खिलाफ अपमानजनक बात करते हैं, कभी किसी नीति के खिलाफ बात करते हैं। देश प्रदेश इस बात को जानता है कि कांग्रेस पार्टी और श्री राहुल गांधी जी शायद ठीक से अपोजिशन की भूमिका को नहीं निभा पा रहे हैं। मोदी जी जो कि देश के और दुनिया के सर्वमान्य नेता के रूप में स्वीकार्य हैं, इसलिए मुझे लगता है कि UTTAR PRADESH में चाहे नगरीय निकाय का चुनाव हो या आगामी लोकसभा का चुनाव, भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक चुनाव में पूर्व की भांति भारी सफलता हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ रही है। ये भी आपकी बात ठीक है कि पिछड़ा वर्ग UTTAR PRADESH में भी और देश में भी 50% से अधिक आबादी रखता है। भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चे को सशक्त मजबूत करके उस समाजों के अधिकारों के संरक्षण का दायित्व हमें दे के रखा है। हम निष्ठा के साथ अपने दायित्व को निभा रहे हैं और खुशी की बात है कि UTTAR PRADESH के पिछड़े वर्ग के लोग, उन्होंने सब देख लिया। श्री अखिलेश यादव जी को, समाजवादी पार्टी की सरकार को, बसपा की सरकार को, सबको देखा है, कांग्रेस की पार्टी सरकार भी देखी है। पिछड़े समाज के लोगों का इन पार्टियों ने मत तो लिया, वोट तो लिया, जब हिस्सेदारी की बात आती है, सम्मान अधिकार की बात आती है, तो फिर ये दल एक परिवार की परिधि में ही बंद के रह जाते हैं। तो पिछड़े वर्ग के लोग इस बात को जानते हैं कि जब से भारतीय जनता पार्टी प्रदेश और देश की सत्ता में आई है, तब से लगातार तमाम देश को, प्रदेश को अपना परिवार मान के सर्वांगीण विकास की चिंता कर रही है, जिसके नाते पिछड़ों को देश में भी प्रदेश में भी बहुत बड़े अधिकार मिले हैं।
अच्छा, राहुल गांधी ने पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी करी, आम आदमी भी पार्टी लगातार टिप्पणी कर रही है, चाहे दिल्ली की बात करी जाए। राजधानी लखनऊ में तमाम जगहों पर पोस्टर लगाए गए हैं कि मोदी हटाओ देश बचाओ, किस तरीके से देखते हैं?
अब कांग्रेस पार्टी अपने आम आदमी पार्टी अपनी विचारधारा को भूलकर मोदी हटाने की बात करती है।
आम आदमी पार्टी,
देश और प्रदेश की जनता इस बात को समझती है, जानती है कि ये अपोजिट पार्टी के लोग अपने विचार पे काम नहीं कर रहे हैं, विकास की नीति पे काम नहीं कर रहे हैं, देश प्रदेश को आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहते हैं। जो नेता प्रधानमंत्री के रूप में श्री नरेंद्र मोदी जी पिछले 9 सालों से, जिन्होंने कोरोना महामारी के बावजूद भी भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करने का काम किया, धारा 370 35 ए हटाकर देश की एकता अखंडता को मजबूत किया, 220 करोड़ भारतीयों को वैक्सीन देकर एक हेल्थ कवर देके बड़ी सफलता हासिल की, भगवान श्री राम के मंदिर के निर्माण का आधार नींव डालकर उन्होंने देश और दुनिया के करोड़ों लोगों के भावों को सम्मानित किया। अब मेरे ख्याल से आदरणीय प्रधानमंत्री जी के इन सारे बहुआयामी कार्यों से अपोजिट पार्टी के लोग कहीं ना कहीं अपने आप को ऐसा महसूस कर रहे हैं, जनता के बीच में उन्हें समर्थन नहीं मिल रहा है। और जिस प्रकार से बयानबाजी आम आदमी पार्टी के लोग हो या कांग्रेस पार्टी के लोग, हम सब जानते हैं सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगी थी श्री राहुल गांधी जी ने राफेल के घोटाले के इशू पर, और अभी एक समाज के खिलाफ उन्होंने बयान दिया जिसका सूरत की कोर्ट ने संज्ञान लेते हुए दो साल की सजा की घोषणा भी की और श्री राहुल गांधी जी की सांसदी भी चली गई। तो ये सारी चीजें इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि कांग्रेस हो या राहुल गांधी जी, आम आदमी पार्टी हो, सपा या बसपा, अब इनका अस्तित्व मेरे ख्याल से देश और प्रदेश की जनता ने कहीं ना कहीं खतरे में डाल दिया है। आने वाला भविष्य भी, वर्तमान भी भारतीय जनता पार्टी के साथ देश कहीं ना कहीं अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रहा है।
बहुत शुक्रिया मंत्री जी बात करने के लिए। UTTAR PRADEsh सरकार में मंत्री हैं नरेंद्र कश्यप और साफ तौर पर उनका कहना यह है कि आज की बैठक में स्थापना दिवस से होकर शुरू होने वाले अभियान को लेकर चर्चा हुई है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के तमाम मोर्चों के जो चाहे वो प्रदेश उपाध्यक्ष हों, सभी लोग पहुंचेंगे और गांव-गांव चलो घर-घर अभियान को शुरू करेंगे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट आशुतोष के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.